नमस्कार दोस्तों, मार्केट एट 11 में आप सभी लोगों का स्वागत है। चलिए देखते हैं मार्केट कैसा बिहेव कर सकता है सेकंड हाफ में। अगर हम करंटली निफ्टी बैंक निफ्टी की बात करें तो निफ्टी आपका ट्रेड कर रहा है अराउंड अठारह हज़ार तीन सौ पैंसठ के करीब, और वहीं अगर हम बैंक निफ्टी की बात करें तो बैंक निफ्टी आपका ट्रेड कर रहा है बयालीस हज़ार दो सौ पे। अंडरस्टैंड करने की कोशिश करें मार्केट किस साइड मूवमेंट कर सकता है, तो जाहिर सी बात है एक चैनल के अंदर स्टिल ये फंसा हुआ है और थोड़ा सा कह सकते हैं कंसोलिडेशन में यहाँ पे ट्रेड कर रहा है। ग्लोबल मार्केट के इंडिकेशन में लास्ट ट्रेडिंग सेशन में थोड़ी सी प्रॉफिट बुकिंग आई थी यहाँ पे, आप देख सकते हो लास्ट ट्रेडिंग सेशन में डाउ करीब 200 पॉइंट और नैस्डैक भी करीब 127 पॉइंट गिर के बंद हुआ था। बट अभी इंडेक्सेस फ्यूचर्स में जो सिचुएशन दिख रही है वो दिख रही है आपकी कि जो डाउ फ्यूचर है वो करीब 125 पॉइंट और नैस्डैक फ्यूचर करीब 70 पॉइंट ऊपर कामकाज कर रहे हैं। अब यहाँ पे हमें समझना है, देखो ऑप्शन चेन डाटा में अगर देखें हम तो यहाँ पे हमें क्लियरली पिक्चर दिखाई दे रही है कि अठारह चार सौ की कॉल पे अस्सी लाख का ओपन इंटरेस्ट खड़ा हुआ है, अठारह तीन सौ की कॉल पे काफ़ी तेज़ी से ओपन इंटरेस्ट बढ़ के आया है, करीब 54 लाख का ओपन इंटरेस्ट यहाँ पे खड़ा हो गया है। अठारह तीन सौ की पुट पे 76 लाख का ओपन इंटरेस्ट है। इसका मतलब क्या है, अगर इंट्राडे में हम अठारह तीन सौ के नीचे स्लिप करते हैं तो फिर थोड़ी प्रॉब्लम वाली बात है। जब तक अठारह तीन सौ के ऊपर ट्रेड कर रहा है तब तक मार्केट अपने आप को होल्ड करने की कोशिश करेगा, यानी कंसोलिडेशन करने की कोशिश करेगा। अब आपको यही नज़र रखना है कि अठारह तीन सौ की कॉल पे क्या ओपन इंटरेस्ट फर्दर बढ़ रहा है। अगर मान लीजिए यहाँ पे ओपन इंटरेस्ट साठ लाख, पैंसठ लाख, सत्तर लाख का हो जाता है तो there will be the maximum chances कि एक बार निफ्टी अठारह तीन सौ को ब्रेक करके अठारह हज़ार दो सौ पचास की तरफ बढ़ सकता है। ठीक है, ये पॉइंट आपको यहाँ पे क्लियरली समझ में आ गया होगा। अब चलते हैं यहाँ पे चार्ट पे, चार्ट को अंडरस्टैंड करते हैं। तो देखो सिंपल सी चीज़ ये है कि एक इंपॉर्टेंट लेवल है जिसके लेवल के ब्रेक होने के बाद चांसेस हैं कि ये नीचे की तरफ जा सकता है, वो है आपका अठारह हज़ार तीन सौ आठ का। अगर ये ब्रेक होता है तो नेक्स्ट टारगेट आपको मिल सकता है अठारह हज़ार दो सौ अस्सी और दो सौ पचास। ठीक है, ये पॉइंट आप क्लियरली यहाँ पे समझ लीजिए। ऊपर की साइड पे ये स्ट्रॉन्ग रेजिस्टेंस है अठारह चार सौ का, तो इसके आसपास जाता है तो वहाँ पे प्रॉफिट बुकिंग आने के चांसेस ही मैक्सिमम रहेंगे। ये पॉइंट आप क्लियरली यहाँ पे समझ लीजिए। वहीं अगर बैंक निफ्टी की बात कर लेते हैं तो बैंक निफ्टी भी आप इंपॉर्टेंट लेवल बैंक निफ्टी के लिए जो है वो है फोर्टी टू थाउजेंड का। अगर, अगर फोर्टी टू थाउजेंड के नीचे फिसलता है तो फिर आपके मैक्सिमम चांसेस हैं कि ये थोड़ा सा और यहाँ से अराउंड फोर्टी वन एट हंड्रेड तक या फिर आपका फोर्टी वन सेवन फिफ्टी तक जा सकता है। ठीक है, ये पॉइंट आपको क्लियरली समझ में आ गया। और ऊपर आपके पास रेजिस्टेंस जो है वो है फोर्टी टू थ्री फिफ्टी का आपके पास रेजिस्टेंस है। तो थोड़ा सा नज़र रखो, अगर आपको कोई भी नीचे नेगेटिव price action बनता हुआ दिखाई देता है तो आपको एक अपॉर्चुनिटी मिल सकती है सेलिंग की, तो उस पर आप थोड़ा सा फोकस कर सकते हो। ग्लोबल मार्केट की सिचुएशन में ऑलरेडी आपको बता चुका हूँ, अगर ये ग्लोबल मार्केट फ्लैट हो जाते हैं तो आपको मैक्सिमम चांसेस होंगे कि मार्केट नीचे की तरफ आ सकता है। हालांकि वीडियो बनाते बनाते ये नीचे आ गया, आप देखो अराउंड अठारह हज़ार तीन सौ तेरह पहुँच चुका है निफ्टी। तो थोड़ा सा आप यहाँ पे क्या है कि अगर दोबारा से कोई मौका मिलता है बिना ये लो ब्रेक किए हुए, यानी 18,300 ब्रेक किए बिना अगर ये ऊपर दोबारा से जाता है 18,350, तो वहाँ पे भी आप एक बार सेल करके काम कर सकते हो। ठीक है, तो आई होप दोस्तों ये पर्टिकुलर डाटा आपको समझ में आ गया होगा। दोस्तों फिलहाल इस वीडियो में इतना ही है। आई होप ये वीडियो आपको पसंद आएगा। वीडियो पसंद आता है तो लाइक और शेयर ज़रूर करिएगा और चैनल को जो सब्सक्राइब कर लीजिए, क्योंकि मैं सुधीर लेके आता रहूँगा हर दिन आपके लिए नए नए वीडियो। इसी के साथ शुक्रिया दोस्तों, जय हिंद।